Good morning to all of you. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है banking wallah पर। I welcome all of you to this wonderful wonderful platform of banking wallah. I hope आप मुझे एकदम परफेक्टली सुन पा रहे होंगे, वीडियो भी एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा और ऑडियो भी एकदम बढ़िया ही आ रहा होगा। हम बहुत ही जबरदस्त सा एक सुपर मॉक का सेशन लगाने जा रहे हैं, जहां पर अच्छी लर्निंग लेने जा रहे हैं, साथ में जो पैटर्न है उस पर भी जो है बढ़िया काम करेंगे, सीखेंगे, सीखने के लिए भी होगा। और आज के क्लास में स्कोरिंग का अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके लिए रहने वाला है। आप चाहें तो आप बढ़िया स्कोर कर सकते हैं। इस तरह से मैंने पेपर जो है डिजाइन किया हुआ है। आप SBI का एग्जाम दे रहे हैं क्लर्क का, अच्छी बात है, बहुत सारे बच्चे मैं देखता हूं आईबीपीएस, एएफओ और बाकी एग्जाम्स के लिए भी पढ़ रहे हैं मेरे से, तो उनके लिए भी ये उतना ही वैलिड है जितना किसी के लिए भी है। मैं एक जेनरिक पेपर जो है वो बनाया है। शुरुआत हम करेंगे, लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट है एक बार जो है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर जरूर कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बिना सब्सक्राइब किए काम नहीं चलेगा। फटाफट से स्टार्ट करते हैं क्लास को। गुड मॉर्निंग सभी को एक बार दोबारा से। चलिए शुरुआत करते हैं। Let us move straight away to the questions. चलिए <clears throat> मैं उम्मीद करता हूं कि जब क्लास लगाते हैं, देखिए मैं हमेशा यही कहता आया हूं कि अगर मैं कंटेंट डिलीवर कर रहा हूं वाईटी पर, यूट्यूब पर, तो इसमें कोई भेदभाव नहीं है, उतना ही बेहतरीन कंटेंट है जितना आपको कहीं पेड क्लास में मिलेगा या कहीं भी मिलेगा। तो जो मैं मटेरियल देता हूं, जो मैं पीडीएफ्स देता हूं, जो एनोटेटेड कंटेंट आपको देता हूं, वो कंटेंट आपके लिए गोल्ड माइन की तरह है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर आप दो या डेढ़ महीने का सुपर मॉक का कंटेंट इकट्ठा करके सिर्फ उनकी पीडीएफ भी रिवाइज कर लेंगे एग्जाम से पहले, तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट जो है आपके एग्जामिनेशन का कंटेंट जो है वो आप कवर कर पाएंगे, साथ में उन चैलेंजेस को भी कवर कर पाएंगे जो आपको जनरली एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। रीजन क्या है कि कंटेंट मैं खुद क्रिएट करता हूं, इस बात को ध्यान में रखकर क्रिएट करता हूं कि क्या पूछा गया है और क्या पूछा जा सकता है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा एक बार पीडीएफ पर जरूर ध्यान दीजिए, दस मिनट भले दीजिए, लेकिन उसको करिए जरूर। स्पेशली वो सवाल जो आप गलत कर रहे हैं उन पर तो आपने काम करना ही करना है। जब तक अपनी कमियों के बारे में पता नहीं होगा कैसे उनको सुधारा जाएगा, ये आपको क्लियर होना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्लास को शुरू करते हैं। आ, पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए आ रहा है, पोल चलेगा भैया, सिंपल वही वही तरीका रहेगा और उसी तरीके से आपने आंसर करना है, ठीक है। आज का क्लास में आपको बता दूं थोड़ा सा अलग है। अलग क्यों है? क्योंकि जनरली आपने देखा है कि मैं अपने क्वेश्चंस करवाता हूं क्लास में खुद के क्रिएटेड, लेकिन आज के क्लास में बहुत सारे सवाल जो हैं मैं प्रीवियस ईयर के लेकर आया हूं और प्रीवियस ईयर में मैंने SBI Clerk के क्वेश्चंस, आईबीपीएस के क्वेश्चंस, एफओ के क्वेश्चंस जो है इसमें मिक्स किए हुए हैं। तो आप जो है बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। ज्यादातर सवाल आज जो आपको मिलेंगे वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, ताकि हमें थोड़ा सा पता तो चले एग्जैक्टली हम एग्जाम पैटर्न पर कितना खरा उतरते हैं। पहला सवाल आपके लिए ये रहा, जरा पढ़िए एक बार और आंसर करिएगा।
सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। बेटा लास्ट एक सवाल मेरे पास आया है कि एडिटोरियल लास्ट कितने महीनों का पढ़ूं। देखो ये सवाल में ही थोड़ी सी बेवकूफ़ी भरी है, मैं बताऊं, पुराने एडिटोरियल पढ़ के कुछ नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं होने वाला। एडिटोरियल का मकसद ही ये है कि नए कंटेंट पे काम किया जाए। तो भैया अगर कोई कहता है कि एक महीने पुराने एडिटोरियल मैं रिकॉर्ड करके पढ़ा दूंगा आपको, रिकॉर्ड करके दे दूंगा, तो भैया उससे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। एडिटोरियल का मतलब वही होता है जो करंट में चल रहा है, जो करंट में है उसी का कॉम्प्रिहेंशन करना, उसी को एनालाइज करना। एडिटोरियल का रिकॉर्ड में पढ़ाने की चीज़ होती है, रिकॉर्ड करके तुम दे दोगे एडिटोरियल तीन महीने का, इससे बड़ा बेवकूफ़ी वाली बात मैंने आज तक सुनी नहीं है आज तक, ठीक है। हाँ हम करेंगे जुलाई का एडिटोरियल रिवाइज करें, क्या बकवास है ये, ठीक है। डेली लगाओ, तब तक लगाओ जब तक एग्जाम नहीं हो जाता लाइव। और इस बात का ध्यान रखो, जो एडिटोरियल मिल रहा है उसमें पीछे क्वेश्चंस दिए हैं या नहीं दिए हैं, एमसीक्यूज दिए हैं या नहीं दिए हैं, एनालिसिस हो सकता है या नहीं हो सकता है, इस बात को समझो, किस लिए पढ़ रहे हो वो समझो, वो बहुत जरूरी है। चलिए पढ़ते हैं जरा इस क्वेश्चन को, देखते हैं। HCL Technologies follow the practice of employees first as the company, ठीक है। मतलब क्या होता है ना, कुछ लोग बहुत ज्यादा ज्ञानी बन जाते हैं, ठीक है, ज्ञान उनके पास होता नहीं है किसी चीज को लेकर, लेकिन बनते बहुत ज्ञानी है, आता जाता कुछ है नहीं, लेकिन बातें बड़ी बड़ी कर देंगे कि हम फलना रिकॉर्ड कर देंगे फलना। अरे भाई जो चीज कल आने वाली है वो तुम रिकॉर्ड करके कैसे दे दोगे? कल का एडिटोरियल <laughs> तुम रिकॉर्ड करके कैसे, कैसे दे दोगे मुझे बताओ? पॉसिबल है क्या प्रैक्टिकली ये कि कल के एडिटोरियल को मैं परसों रिकॉर्ड करके तुम्हें दे दूंगा? तो तुम्हारी बात में ही झोल है, तुम्हारी बात में ही क्लैरिटी नहीं है, जब तुम्हें इतना ही पता नहीं कि एडिटोरियल पढ़ाया कैसे जाता है तो तुम क्या वादे कर रहे हो पढ़ाने के, क्या खाक पढ़ाओगे तुम? देखो जरा इसको एक बार। HCL Technologies follow the practice of employees first as the company believed that retaining talent should be a constantly evolving procedure. ठीक है, अब यहां पर देखो प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम यह है कि यहां पर हम एक वर्ब देख रहे हैं। वर्ब क्या है? फॉलो। वर्ब क्या है? वर्ब है फॉलो। वर्ब क्या है? वर्ब है फॉलो। अब अगर वर्ब फॉलो है तो हमें पता है कि सब्जेक्ट इसका प्लूरल होना चाहिए, लेकिन आप जानते हैं ये जो HCL Technologies लिखा हुआ है ये कंपनी का नाम है, और कंपनी कैसी है? सिंगुलर है, एक ही कंपनी का नाम है HCL Technologies। तो अगर ये एक ही कंपनी का नाम है, क्योंकि आप अगर मान लीजिए आप ये बात को लेकर श्योर नहीं है कि ये एक ही कंपनी का नाम है, तो आप आगे देखिए, आगे भी लिखा हुआ है एज द कंपनी बिलीव, तो यहां पर भी आपको यकीन दिलाया जा रहा है कि ये सिंगुलर कंपनी ही की जो है बात हो रही है, और सिंगुलर कंपनी की बात हो रही है तो इसका मतलब क्या है कि हमें जो है यहां पर एस जो है लगाना पड़ेगा। ये प्रीवियस ईयर का सवाल है, आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। A is the right answer over here. 23.08% मैं देख रहा हूं बच्चों ने राइट आंसर किया है, बाकी जो है और सारे आंसर्स गलत हैं। अलेख्या, विष्णु, सैंडी, यश और प्रियंका जो है एकदम राइट आंसर्स दे रहे हैं। Everybody is giving the right answer over here. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, पढ़िए जरा। चलिए, I hope आपने पढ़ लिया होगा। ये भी मैंने प्रीवियस ईयर से उठाया हुआ सवाल है, जरा समझते हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चंस जब आपके पास आए, ठीक है, जहां पर एक वोकैब लिखा हो, नीचे तीन ऑप्शंस दिए हों या चार ऑप्शंस दिए हों, आपने क्या करना है ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन ट्रिकी होते हैं। सबसे पहले हेडिंग पढ़ लेना एक बार क्या कह रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है, यहां पर यह पूछा जाता है कि ये बताओ करेक्ट कौन सा है इसमें से, लेकिन कभी-कभी इनकरेक्ट भी पूछ लेते हैं। तो ऐसा ना हो कि तुम पहले से ही बिना पढ़े इसमें करेक्ट ही ढूंढने लग जाओ। कभी-कभी इनकरेक्ट भी पूछते हैं, वो भी क्लियर होना चाहिए। देखो क्या कहा जा रहा है, A horde of fans surrounded him as soon as he moved out. मतलब मैं बताऊंगा, we have acquired a horde of information about his work. He had a hoard of antiques stored in his basement. ठीक है, देखो होता क्या है, समझिएगा जरा। जहां पर हम एक जो वर्ड है H O A R D, कोई मुझे बताएगा इसका सिनोनिम क्या होता है? अगर कमेंट सेक्शन में कोई मुझे बता पाए कि सिनोनिम जो है क्या होता है उसका, तो जरा सही रहेगा। बताइए H O A R D hoard जो है इसका सिनोनिम क्या होता है? एवरीबडी, इफ एनीबडी कैन. चलिए, होर्ड का बेसिकली मतलब होता है कलेक्शन। आपने हिंदी में एक शब्द सुना होगा भंडार। क्या सुना होगा? भंडार। भंडार मतलब एक साथ बहुत सारी चीजें जब इकट्ठी हो जाती हैं, कलेक्ट हो जाता है। तो बेसिकली हम इसको यूज करते हैं कलेक्शन के लिए। किसके लिए?
कलेक्शन के लिए जब बहुत सारी चीजें इकट्ठी हो जाएं एक साथ। तो देखिए a hoard of fence, a collection of fence, we have acquired a collection, हमने बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है वो इकट्ठी कर ली है, ये भी सही है। मेरे पास एंटिक्स का जो है बहुत सारा कलेक्शन है, ये भी सही है। ऑल आर करेक्ट इसका आंसर है। होर्ड का मतलब होता है भंडार, कलेक्शन वगैरह। इसको ए पे मार्क करेंगे, देखते हैं कितने लोगों के सही है। 67.9% बच्चे राइट आंसर दे रहे हैं। राहुल, प्रियांशी, अलका, चित्रोले, S K Z, B T S, इन सब के आंसर जो हैं वो क्या है, राइट है। आई होप क्लियर रहेंगे आप। चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, पढ़िए और आंसर करिए। बढ़िया वर्ड है, एग्जाम में आ चुका है, अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर आंसर करेंगे। मैं देख लेता हूं राहुल एक बार। चलिए देखिए, बहुत बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखिए एक वर्ड होता है परसिक्यूट। परसिक्यूट को हिंदी में कहते हैं सताना, सताना, जुल्म करना बेसिकली, ठीक है। इसका सिनोनिम होता है टायरनाइज। किसी पर हिटलर था, क्या करता था, सताता था, परसिक्यूट करता था, टायरनाइज करता था, ठीक है। तो सताना मतलब होता है इसका। अब देखो मेनी पीपल वर, मैं पहले ही बता देता हूं, एक वर्ड होता है इसका होमोनिम, जिसको हम कहते हैं प्रोसिक्यूट। प्रोसिक्यूट का मतलब होता है कानूनी कार्यवाही करना, मुकदमा चलाना। तो जब कानून के रिस्पेक्ट में बात होती है तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, प्रोसिक्यूट यूज करते हैं। और जेनेरिक बात होती है तो हम सताना यूज करते हैं। जैसे ए ऑप्शन देखिए, many people were persecuted during the 1947 partition in communal clashes. जो कम्युनल क्लैशेस हुए थे 1947 में, कई लोगों को सताया गया, टायरेनाइज किया गया, ये एकदम सही है। द कोर्ट हैज परसिक्यूटेड, अब जैसे ही आप देख रहे हैं ना, कोर्ट जो है वो सताता नहीं है, कोर्ट क्या करता है, प्रोसिक्यूट करता है। तो यहां पर परसिक्यूटेड नहीं आना चाहिए, प्रोसिक्यूटेड राइट आंसर होना चाहिए। बी ऑप्शन क्या है आपका, रॉन्ग है। तीसरे में आइए, in some Middle East countries people are still persecuted by pelting stones at them. कुछ मिडिल ईस्ट कंट्रीज में आज भी जो है लोगों को जान से मार दिया जाता है, यानी परसिक्यूट मारा जाता है, कैसे, स्टोन्स को फेंक कर। यह भी एकदम सही है। तो आप देखेंगे ऑप्शंस में जाइए, आ choose the sentence in which it is used correctly and all the all the sentences are correct, then choose option 5. अच्छा, आई थिंक ऑप्शन गड़बड़ हो गया इसमें मेरे से, ठीक है। इसमें आपका ए और सी ऑप्शन जो है वो राइट है, ए और सी ऑप्शन जो है वो इसका राइट है, बाकी जो बी है वो गलत ऑप्शन है। आई थिंक ऑप्शन में मैं गड़बड़ कर गया हूँ। चलिए कोई बात नहीं है। आई होप आपने आंसर जो है वो सही दिया होगा, आंसर जो है आपने सही दिया होगा। आ, मैं आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। ये आंसर आपने सही दिया होगा, यहाँ पर दिया हुआ नहीं है। ए और सी जो है वो क्या है, इसके राइट आंसर्स हैं, ठीक है।
In some Middle East countries people are still persecuted by pelting stones at them. इसमें बेटा हो नहीं सकता गुरु बेटा, क्योंकि यहाँ पर क्या है ना, अगर आप देखोगे ना मिडिल ईस्ट में फॉलो करोगे, हाँ यहाँ पर प्रोसिक्यूटेड सही हो सकता है, बिल्कुल सही कह रहे हो। मैं एक बार करेक्शन करना चाहूँगा, ये जो क्वेश्चन है in some Middle East countries people are still persecuted, यहाँ पर प्रोसिक्यूटेड भी सही हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि मैं इसको उस एंगल से पढ़ रहा था कि मिडिल ईस्ट लोगों में पत्थरों, पत्थर मारकर लोगों को मार दिया जाता है, लेकिन कुछ मिडिल ईस्ट कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर कानूनी प्रावधान के अंतर्गत भी लोगों को पत्थर फेंक कर मारा जाता है। बिल्कुल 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 सही कह रहे हो कि जहाँ पर उनको सजा सुनाई जाती है और उनको क्या कर दिया जाता है, परसिक्यूट की जगह प्रोसिक्यूट किया जाता है। बिल्कुल सही है। यहां पर जो आपके ऑप्शंस हैं, ठीक है, याद रखेंगे राइट ऑप्शंस कौन-कौन से हैं। ए ऑप्शन जो है आपका राइट है, ठीक है, many people were persecuted during the, ठीक है, और जो सी ऑप्शन है ये भी आपका राइट है, ऑप्शन इसमें दिया हुआ नहीं है, ठीक है। हाँ, प्रोसिक्यूट, इसमें इसको मैं आपको बेनिफिट ऑफ डाउट देता हूँ। रीजन क्या है, यहाँ पर दोनों ही सही हो सकते हैं, परसिक्यूट भी सही हो सकता है, प्रोसिक्यूट भी। छोड़ो इस क्वेश्चन को, अगर आपने समझ लिया है काफी है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया। चलिए इसको पढ़िए जरा एक बार, जब टाइमर चलने लगे तब आंसर देना। चलिए पढ़िए जरा इसको एक बार, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया। थर्ड ऑप्शन में बेनिफिट ऑफ डाउट दे रहा हूं, उस क्वेश्चन को ही छोड़ रहा हूं मैं। यहां पर लिख लेना हाई लिखा हुआ, स्ट्रॉन्ग लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए करंट की बात हो रही है, ठीक है। अब देखिए यहां पर कहा जा रहा है करेंट्स आर ड्राइड ग्रेप्स, ठीक है। तो समझो इस बात को, ये जो करंट वर्ड है ये गलत लिखा हुआ है। आपने आइसक्रीम खाई होगी ब्लैक करंट की, खाई है ना, तो ब्लैक करंट में जो करंट होता है उसकी ये स्पेलिंग नहीं होती है, उसकी स्पेलिंग क्या होती है, ये होती है करंट, ठीक है। ड्राइड फ्रूट्स को कहते हैं, ड्राइड ग्रेप्स वगैरह को करंट कहा जाता है। तो यहां पर जो स्पेलिंग है उसमें गड़बड़ है, ठीक है। अब यहां पर देखिए this fashion is current nowadays. Current का मतलब क्या होता है, नाउअडेज ही होता है, जो आजकल चल रहा है। आप कहते हैं ना कि ये करंट फैशन है, तो नाउअडेज का भी मतलब करंट है, तो ये दोनों सेम है, और फिर दोबारा नाउअडेज लिखने की जरूरत नहीं है। इसका भी मतलब नाउअडेज, इसका भी मतलब नाउअडेज, मतलब जो है लॉजिक वो सही नहीं है, ये भी क्या है, गलत है। This is also wrong, this is also wrong.
अब the current of this river is very high, बिल्कुल करंट का मतलब होता है स्ट्रेंथ जो है, बहाव जो है वो बहुत तेज है, तो यहां पर ये जो है इस्तेमाल सही किया जा रहा है। ओनली सी जो है इसका क्या है, राइट आंसर है। ओनली सी जो है इसका राइट आंसर है, ठीक है। ओनली सी जो है इसका क्या है, राइट आंसर है। याद रखें करंट के जो मीनिंग होता है वो बहाव होता है, सी जो है इसका राइट आंसर है। देखते हैं कितने लोगों ने किया है। 9.52% लोगों ने जो है राइट आंसर दिया है। सुनील, रूपल, आरती, पायल, रोजमेरी। चलिए अगले सवाल पर आते हैं, जरा देखेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे और आंसर देंगे। क्वेश्चन को देख लीजिए और बताइए कि क्या पॉसिबल आंसर्स हैं। क्वेश्चन को अगर आप पढ़ेंगे तो कहा जा रहा है in the question below three statements are given which may or may not be grammatically correct, identify the statement or statements that is or are incorrect. यानी हमें इनकरेक्ट जो है वो आइडेंटिफाई करने हैं। देखिए क्या कहा जा रहा है, no sooner did I speak than he left. अब नो सूनर के साथ हमें पता है हम then लगाते हैं, ये सही है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। पहले सी ऑप्शन में जाते हैं, mister Sharma may be late but I am sure mister Kapoor won't be. Mister Sharma जो है वो लेट हो सकते हैं, लेकिन मैं श्योर हूं कि मिस्टर कपूर जो है वो नहीं होंगे। तो अगर आप देखेंगे तो ये ऑप्शन भी क्या है, सही है, ए ऑप्शन भी सही है और सी ऑप्शन भी सही है। क्वेश्चन नंबर बी में जाएंगे, the patient was accompanied with his friend. देखिए जो साथ में आ रहा है, ठीक है, फ्रेंड क्या है, तो यहां पर जब अगर हम कहते हैं कि कोई हमारे साथ आ रहा है या कोई हमारे पीछे आ रहा है, तो उसके लिए हम जो वर्ड यूज करते हैं वो विद नहीं यूज करते, वो क्या यूज करते हैं, बाय यूज करते हैं। लिखेंगे the patient was accompanied by his friend, यानी जो पेशेंट था उसके साथ साथ कौन आया था, उसका जो है दोस्त जो है वो आया था, विद नहीं आएगा यहां पर, याद रखेंगे, ठीक है। तो यहां पर बाय जो है आपका राइट आंसर होगा, ओनली बी जो है वो इनकरेक्ट है, बाकी सारे क्या हैं, सही है, बाकी सारे क्या हैं, सही है। देखो समझो इस बात को, जब कोई पीछे पीछे आता है तब भी हम एकम्पनीड बोलते हैं। आपने देखा होगा ना, नेताजी चलते हैं, नेताजी के पीछे चार गनर चल रहे होते हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, the Netaji is accompanied by the gunners, ठीक है, बाय the Gunners. अगर कुछ हमें साथ में मिलता है, जैसे मान लीजिए आप एक दावत खाने के लिए गए, दावत में आपने आइसक्रीम देखा और बराबर में हलवा देखा, तो हम क्या बोलेंगे, दोनों साथ साथ आपको मिले हैं, the halwa and ice cream are accompanied with, तब हम क्या बोलेंगे, दोनों साथ साथ हैं। तो इसलिए यहां पर बाय जो है वो राइट आंसर आएगा। पर्सन के केस में हम बाय यूज करते हैं बेसिकली। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, देखते हैं जरा ओनली बी कितने लोगों ने क्लिक किया है।
26.47% agriculture, VK Yadav, Priyanshi, Rahul, SKZ, BTS। चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, पढ़िएगा जरा, पढ़कर अच्छे से आंसर करिएगा। चलिए पढ़ते हैं जरा क्या कहा जा रहा है, देखते हैं। John is working very hardly as the examinations are fast approaching. क्योंकि एग्जामिनेशंस पास आ रहे हैं तो जॉन जो है ना के बराबर काम कर रहा है। नहीं, बहुत बेसिक क्वेश्चन है ये, यहां पर आना चाहिए John is working very hard as the examinations are fast approaching, यहां पर हार्ड आएगा। I have seen him a couple of time since May. मई से मैं उसको दो बार देख चुका हूं। आपको पता है सिंस का इस्तेमाल हम या तो परफेक्ट में करते हैं या परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में करते हैं। ये ऑलरेडी परफेक्ट में लिखा है तो इसमें कोई भी एरर नहीं है, ये बिल्कुल सही है। A short story should not exceed 200 words. Exceed का मतलब होता है उस लिमिट से ज्यादा होना। तो कहा जा रहा है कि एक शॉर्ट स्टोरी जो है वो 200 शब्दों से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो एक्सीड एकदम सही लगा हुआ है, इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब क्या है कि एरर जो है वो आपका कहां पर दिखाई दे रहा है, ए ऑप्शन जो है वो आपका इनकरेक्ट है, वहां पर हार्ड जो है आंसर आना चाहिए। चलिए देखते हैं। 75.36% बच्चों ने राइट आंसर दिया है। राहुल, अमीषा, जस्सू, छवि और संचित जो है एकदम क्या दे रहे हैं, राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। Next question for you guys. ठीक है, आज आप देख रहे हैं ना पैसेज जो है ना, जो क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं वो बहुत ज्यादा हाई लेवल के नहीं दिख रहे हैं आपको, बहुत मॉडरेट लेवल के आपको दिखाई दे रहे हैं। कारण ये है कि मैं टारगेट कर रहा हूं यहां पर प्री एग्जामिनेशन। ठीक है, तो आपको प्री एग्जामिनेशन के लिए भी बेसिकली मतलब आपके एग्जाम में 60 से 70% सवाल ऐसे ही मिलेंगे आपको। अब देखो जरा अगला सवाल देखो, next question for you guys ये रहा, पढ़िए जरा हेडिंग को फिर आंसर करिएगा। आई थिंक आज कुछ मुझे लग रहा है टाइपिंग वाले ने पेपर ना नींद में ही टाइप किया है, सच में। पढ़ो जरा इसको, सॉल्व करो एक बार, देखते हैं। ऑप्शन को देखो, छोड़ो इसको, देखते हैं। Young people in Britain eats more snacks than people of the same age in order in other European countries. तो आपको पता है young people in Britain, people क्या है, प्लूरल है, तो यहां पर ईट्स नहीं आना चाहिए, ईट जो है वो आना चाहिए, यानी ये क्या है, रॉन्ग है। ये क्या है, रॉन्ग है। आ जाइए जरा बी ऑप्शन पे। He spends a good deal of money on eating out. He spends a good deal of money on eating out. ये जो है एकदम सही है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। Without waiting for the instructions from the government some cable operators in the city had, हम जानते हैं हैड के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, तो यहां पर ब्लॉक नहीं होना चाहिए, यहां पर ब्लॉक्ड जो है वो राइट आंसर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ब्लॉक नहीं होना चाहिए, यहां पर ब्लॉक्ड जो है वो राइट आंसर होना चाहिए। क्लियर है, ठीक है। तो यहां पर ए और सी में एरर है, मैं देख रहा हूं यहां पर ऑप्शन नहीं है, जो मेरे ख्याल से टाइप कर रहा है ना उसने गड़बड़ कर दी, मैंने भी चेक नहीं किया, वो इसको करेक्ट मान के कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोई बात नहीं, अगर आपने मार्क कर दिया है कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं इसको कंसिडर नहीं कर रहा हूं। चलिए अगले पे आते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके लिए, पढ़िए जरा एक बार। चलिए देखिए यहां पर अगर हम इसको जोड़ेंगे तो देखो इसको कनेक्ट करने के लिए क्या बनेगा। Parents generally try to maximise the welfare of their children. जो पेरेंट्स होते हैं वो जनरली क्या करते हैं, बच्चों के वेलफेयर को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करते हैं। विच इज, अब देखो यहां पर विच इज जो है वो आएगा। एक सेकंड वेट करना आप दो जरा, मैं एक सेकंड में आया।
चलिए इसका जो आंसर है वो क्या है? आंसर इसका विच है। Which is the answer. Parents generally try to maximise the welfare of the children which is subject to constraints of money and time. ठीक है, ए इसका जो है राइट आंसर है। देखते हैं कितनों ने, 32.73% बच्चे जो है राइट आंसर दे रहे हैं। अमीषा, डॉली, आयुषी, संचित और राहुल बाय क्या दे रहे हैं? राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। Next question for you guys, पढ़िए जरा, आसान है ये, सॉल्व करिए एक बार। चलिए यहां पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है his story is based on the modicum of truth. Modicum का मतलब होता है बहुत कम मात्रा में, very little amount of truth. Most of the events he describes are fictitious. देखो अगर कोई कह रहा है कि किसी के स्टोरी में जो ट्रुथ है वो बहुत लिटिल है, बहुत कम अमाउंट में है, तो आगे आप देखेंगे लिखा है most of the events he describes are fictitious. इसीलिए ज्यादातर इवेंट्स जो वो डिस्क्राइब करता है वो क्या होते हैं? फिक्शियस होते हैं। तो ये इसका रिजल्ट है और रिजल्ट है तो हम यहां पर हेंस जो है वो राइट आंसर लगाएंगे। मॉडिकम का मतलब होता है ना के बराबर, बहुत कम। C is the right answer to this question. 13.08%। और ये मैं बताऊं गलत क्यों किया है आप लोगों ने, ये आप लोगों ने गलत इसलिए किया है, ये आप लोगों ने गलत इसलिए किया है क्योंकि आपको मॉडिकम का मतलब नहीं पता। आपको लग रहा था कि जो है, आपको ऐसा लग रहा था कि ये ऑपोजिट बात है, मॉडिकम कोई अच्छा वर्ड होगा, तो इस पूरे वोकैबुलरी वर्ड ने क्या किया, इस पूरे सेंटेंस को खराब करके रख दिया। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर जो है सी है। देखते हैं किस किस ने आंसर दिया है। राहुल, बालमुकुंद, अंथी आरंभ है, सैंडी और अरुण जो है एकदम राइट आंसर जो है वो दे रहे हैं। ठीक है, मीनिंग को क्लियर रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। अगला सवाल ये रहा आपका, अच्छे से पढ़िएगा और आंसर दीजिएगा, आसान है, ये सब प्रीवियस ईयर के सवाल है। I did not want to take a side in the argument. I did not want to take a side in the argument. मैं आर्ग्यूमेंट में कोई साइड नहीं लेना चाहता।
I put my headphones on and listen to some smooth jazz. मैंने अपने हेडफोन उठाए और मैं म्यूजिक सुनने लगा। तो मैं क्योंकि इसकी साइड नहीं लेता इसीलिए मैंने ऐसा किया। जो ये लिखा हुआ है ना, ये क्या है, रिजल्ट है। और अगर रिजल्ट है तो यहां पर हमें पता है रिजल्ट के लिए हम क्या यूज करते हैं, सो जो है इसके लिए अप्रोप्रिएट आंसर होगा ए इज द आंसर। 94.41% बच्चे राइट आंसर दे रहे हैं। अमीषा, राहुल, अभिलाषा, S K Z, B T S, Kartik के एकदम राइट आंसर्स हैं। चलिए आते हैं अगले सवाल पर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जरा पढ़िए इसको, बहुत आसान सवाल है, बिल्कुल बेसिक है, प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है। अगर आपने मेरा सेशन लगाया था मैराथन वाला और अगर आप मेरे साथ सुपर मॉक में लगे रहे हैं कुछ दिनों से, तो इसका आंसर आप दे देंगे, बड़े आराम से दे देंगे, क्योंकि मैंने इस कॉन्सेप्ट को क्लास में कई बार करवाया है। देखो अब इस क्वेश्चन में क्या हुआ, तुम्हारी गुगली हो गई, ठीक है। गुगली क्यों गई? क्योंकि तुम एजम्पशन के साथ आंसर दे रहे हो, तुम्हारी आत्मा से जो आवाज निकल रही है ना, तुम उसके बेसिस पर आंसर दे रहे हो। मैं देख रहा हूं कि ज्यादातर बच्चे बिकॉज जो है वो आंसर दे रहे हैं। देखते हैं जरा, देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है, he had won the game लिखा है। ही हैड वन कौन सा टेंस है? ये पास्ट परफेक्ट है। क्या है? पास्ट परफेक्ट है। और ये क्या है? ही वॉज कॉन्फिडेंट। ये क्या है? पास्ट इंडेफिनिट है। अगर किसी सेंटेंस में पास्ट परफेक्ट और पास्ट इंडेफिनिट साथ में लगे हैं तो देखो कॉमन सेंस की बात है कि पास्ट परफेक्ट वाला काम पहले होता है और पास्ट इंडेफिनिट वाला काम बाद में होता है। तो इसका मतलब है पहले जो है गेम जीता गया है और गेम जीतने के बाद जो है वो कॉन्फिडेंट फील कर रहा है। गेम जीतने के बाद जो है वो क्या कर रहा है? कॉन्फिडेंट फील कर रहा है। मतलब पहले तो गेम जीता गया है और गेम जीतने की वजह से ही वो कॉन्फिडेंट है। अगर ये गेम जीतने की वजह से कॉन्फिडेंट है तो ये इसका कॉन्फिडेंट होना रिजल्ट है। रिजल्ट है तो इसका मतलब क्या है, यहां पर रिजल्ट वाला कंजंक्शन आना चाहिए, जो कि क्या है, देयरफॉर है। जो कि क्या है, देयरफॉर है। आप में से कुछ लोगों ने इसका मीनिंग क्या निकाला होगा, वो मैच जीत गया क्योंकि वो कॉन्फिडेंट था, क्योंकि वो कॉन्फिडेंट था इसलिए मैच जीत गया। अगर इसका मतलब ये होता कि वो मैच जीत गया क्योंकि वो कॉन्फिडेंट था, इसका मतलब है वो कॉन्फिडेंट पहले से था, उसके बाद ही मैच जीता होगा। इसका मतलब है कि ये पास्ट परफेक्ट में होना चाहिए था, लेकिन हम जानते हैं पास्ट परफेक्ट में हम उसी इवेंट को लिखते हैं जो पहले होता है। देखो कितना सिंपल सा सवाल है, लेकिन कितना टेक्निकल क्वेश्चन है। देखता हूं कितने लोगों ने जो है इसको आंसर किया है। 9.909%। तालियां बजाओ अपने लिए सारे मिलकर एक बार, सारे मिलकर अपने लिए एक बार जबरदस्त तालियां ठोक दो एक बार, ठीक है। कारण क्या है, और ये जो पैटर्न है ना, मैं कम से कम तीन चार बार सवाल दे चुका हूं सेम ही पैटर्न का, पिछले एक महीने में अलग-अलग सुपर मॉक में मैं ये क्वेश्चन करवा चुका हूं। जो इवन संडे मैराथन लगाया था उसमें भी मैंने ये कॉन्सेप्ट करवाया था। जल्दी, हड़बड़ी, अरे दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन है हमारे सामने, हम तो चैंपियन है, लीडरशिप बोर्ड में चमकेंगे, पता नहीं यहां से सर हमें सीधा पद्मश्री नवाज देंगे अगर नाम हमारा पहला आ जाएगा, और फटाफट दे दिया, लॉजिक नहीं लगाया। ठीक है, लॉजिक लगाओ, आंसर सामने लिखा हुआ है। और मैं कई बार कहता हूं पूरे तीस सेकंड का इस्तेमाल किया करो, इस्तेमाल करोगे तो बत्ती जलेगी तुम्हारी। आंचल, जूली, शिवाया, मनीष, प्रिया सिंह जो है एकदम राइट आंसर इसका दे रहे हैं। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोल प्रेशर। ठीक है, तो एग्जाम में तो यार कितना भयंकर प्रेशर होगा तुम्हारे सर पे, सोचो कि ये बराबर वाला आगे ना निकल जाए, और बराबर वाला प्रिटेंड भी ऐसे कर रहा होगा, ये ऐसा लग रहा होगा कि ये चलता फिरता मशीन है, सारे दुनिया भर के सुपर प्रोसेसर्स इसी में भरे हुए हैं। वो प्रिटेंड करेगा, वो दिखाएगा, और तुम उसे देख के नर्वस, तुम हर वक्त उसे ही देखते रह जाओगे। क्या होगा तुम्हारे साथ? ये तो पोल प्रेशर है, कुछ नहीं है, कोई नहीं देख रहा है एक दूसरे को। एग्जाम हॉल में तो हालत और भी खराब होंगे, पैर रखोगे, कदम रखोगे, तुम्हारी हड्डियां हिलने लगेंगी इस तरह से, तो तुम तो कांप के पहले ही चित्त हो जाओगे जमीन पर, कुर्सी पे बैठने की नौबत ही नहीं आएगी, नहीं तो टाइमर स्टार्ट होते ही हार्ट अटैक आ जाएगा तुम्हें, हे भगवान क्या होगा, पकड़ के दिल बैठ जाओगे वहां पे कि भैया हमसे नहीं हो रहा, नहीं तो पसीने बहने लग जाएंगे तुम्हारे अभी से जब तुम्हारे पोल प्रेशर में ये हाल है। ठीक है, तैयार करो खुद को, रेडी करो, प्रिपेयर करो खुद को। प्रेशर, दुनिया भर के प्रेशर हम झेलते हैं इंडियंस, ये प्रेशर किस चीज की बात है। अगला सवाल ये रहा, क्या है? इंटरचेंज ऑफ वर्ड्स है, स्वैप है। देखो जो दिमाग लगाएगा उसको आंसर सामने दिखाई देगा। वर्ड स्वैप को हमें पढ़ने के लिए ना कुछ बेसिक्स रखने चाहिए क्लियर। देखो रेडिकल, रेडिकल का मतलब कट्टरवादी फेमिनिस्ट जो होती हैं वो सीक टू पैट्रियार्की, पैट्रियार्की का मतलब क्या हो गया? मेल डोमिनेशन। जब मेल का डोमिनेशन होता है उसको पैट्रियार्की कहते हैं। Seek to liberate patriarchy by challenging existing social norm. सबसे पहले तो तुम्हारा दिमाग यहां पर खटकना चाहिए, जो फेमिनिस्ट होती है, फेमिनिस्ट मतलब जो विमेन को साइड, साइड पर लेकर बात करती हैं। पहली बात, वो पैट्रियार्की को लिबरेट क्यों करेंगी, पैट्रियार्की को महत्व क्यों देंगी या उनको उसको आजाद क्यों करेंगी, पैट्रियार्की को क्या करेंगी फेमिनिस्ट, खत्म करेंगी। तो पहले तो तुम्हें यहां लिबरेट वर्ड पर शक होना चाहिए, और जब लिबरेट वर्ड पर शक होगा तो तुम ऐसा वर्ड देखोगे जहां पर पैट्रियार्की को खत्म करने की बात की जा रही है। तो खत्म करने की बात देखो कहां पर एक वर्ड तुम्हें दिखाई दे रहा है, एबॉलिश। हमने कई बार सुबह की क्लास में किया है। तो फेमिनिस्ट जो होती हैं वो क्या करती हैं, एबॉलिश करती हैं पैट्रियार्की को। क्या करती हैं? एबॉलिश करती हैं पैट्रियार्की को। उनकी इच्छा है कि पैट्रियार्की क्या होनी चाहिए, खत्म होनी चाहिए। अब एबॉलिश यहां आएगा तो लिबरेट यहां जाएगा, तो हमें पहला तो ए ई दिखाई दे रहा है। अब हम बाकी बनाने से पहले हम कहां जाएंगे, ऑप्शंस में जाएंगे। आप देखिए अकेले एक ही ऑप्शन में आपको ए ई दिखाई दे रहा है, तो आपको पता है कि इसके अलावा कोई और आंसर हो नहीं सकता। तो यहां पर सारा खेल किसका है, सारा खेल है अंडरस्टैंडिंग का। आप कितने बेहतर तरीकों से, तरीके से चीज को समझते हो। ठीक है, देखते हैं कितनों ने आंसर दिया है। 36.73% बच्चे राइट आंसर दे रहे हैं। चंद्र प्रकाश, राजेश, अमीषा, राहत, एम, S K Z, B T S के एकदम राइट आंसर्स हैं। बहुत बढ़िया। चलिए अगला सवाल आप लोगों के लिए आ रहा है, अच्छे से पढ़िएगा, ध्यान से आंसर करिएगा। Next question for you guys. चलो भैया करो आंसर, मैं टाइमर चला देता हूं। चलिए, बहुत आसान है। देखो यहां पर अगर तुम कॉन्टेक्स्ट को समझो, कहा जा रहा है since the liberalisation of the economy occurred under the Narasimha Rao government. आपको पता है नरसिम्हा राव गवर्नमेंट के अंडर जब हमारे मनमोहन सिंह फाइनेंस मिनिस्टर थे तो लिबरलाइजेशन हुआ था, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इवन द कांग्रेस हैज, अब देखो यहां पर हैज लगा हुआ है तो तुम्हारे दिमाग की घंटी बजनी चाहिए। हैज के बाद क्या आता है, थर्ड फॉर्म आता है। अब थर्ड फॉर्म ये है नहीं, थर्ड फॉर्म ये है नहीं, थर्ड फॉर्म ये है नहीं, थर्ड फॉर्म कहाँ है, ये दिखाई दे रहा है। तो तुम्हें पता है कि यहां पर तो डिस्टेंस ही आएगा और यहां पर डिस्टेंस आएगा तो देखो तुम्हें यहां वर्ब दिख रहा है, वर्ब से पहले क्या चाहिए, एडवर्ब चाहिए। ये देखो एल वाई लगा हुआ है, तो ये यहां जाएगा, ये यहां जाएगा। तुम्हें पता है कि बी और डी का कॉम्बिनेशन है। अब तुम क्या करो, ऑप्शन में आओ। ऑप्शन में क्या तुम्हें कोई और बी डी दिखाई दे रहा है? आंसर है नहीं दिखाई दे रहा, तो आप बी डी को मार्क करो, यही आपका आंसर है राइट। 82.05% बच्चों ने जो है राइट आंसर किया। मुन्ना भाई एमबीबीएस देखे तुमने? बाबूजी जब आते हैं, पहली बार जब मूवी शुरू हो रही होती है तो जब बाबूजी आते हैं और वो कहते हैं कि भाई हमें हॉस्पिटल लेके चलो, तो हॉस्पिटल में एक पेशेंट होता है। वो पेशेंट क्या करता है, जैसे ही बाबूजी पूछता है जब मैं पिछली बार आया था तब भी आप यहाँ पर पड़े हुए थे, तो सवाल भी ये कहता है मैं पिछली बार आया था तब भी आप यहाँ पे पड़े हुए थे। पेशेंट क्या करता है, वो अपना दिल पकड़ता है, फिर से हार्ट अटैक का नाटक करने लगता है। तो वो उससे क्या कहता है कि तेरे को हर बार हार्ट अटैक ही होता है, तेरे को हर बार सेम ही प्रॉब्लम होती है, इस एक्टिंग के पैसे काट, बोलता है ना वो वाली बात। तो तुम्हारे साथ भी यही कहानी है कि सवाल तुम देखते हो और तुम अपना हार्ट पटक पकड़ के बैठ जाते हो। या तो तुमने आना ही है, या तो पाके रहेंगे, या फिर लौटेंगे ऐसे ही, बिना कुछ करे चले जाएंगे, लेकिन यहां तो पूरा ही पाएंगे, अधूरा में कोई नहीं चाहिए। तो इस मेंटेलिटी से थोड़ा सा बाहर निकलना पड़ेगा, ठीक है। सवाल देख के पहली बात तो हार्ट अटैक वाला फीलिंग नहीं आना चाहिए, आराम से काम और कंपोज तरीके से पढ़ो। और इतना भी काम और कंपोज नहीं होना चाहिए कि भाड़ में जाए आंसर, मुझे तो यहां दिखाई देना है, 25 में से एक में भी दिख गया तो आज का पैसा वसूल है, काम खत्म, पैसा हजम, ऐसी फीलिंग नहीं होनी चाहिए। एक्यूरेसी जो है बहुत मैटर करती है। यहां पर जो है आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल हमारे पास आ रहा है, ये रहा, अच्छे से पढ़िएगा, पढ़ के आंसर करिएगा, अच्छे से पढ़ो। देखो हो गया मेरे ख्याल से। अब देखो क्या कहा जा रहा है, इन 2017 आ कॉम्पोजिशन स्टडी, कोई बच्चा भी बता देगा ये कॉम्पोजिशन और स्टडी का कोई लॉजिक साथ में है नहीं, ये भी नाउन है, ये भी नाउन है, तो आपको पता है कि इसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ है। अब हमें पता है कि अगर स्टडी नाउन है, क्योंकि ए लगा हुआ है, तो यहां पर एडजेक्टिव की जरूरत पड़ेगी, हाँ या ना। अब देखो एडजेक्टिव को ढूंढने लगो, कनेक्शन नाउन है, नहीं आ सकता भैया, अलाउड कोई लॉजिक नहीं है। यहां पर रिएक्शन देखो टी आई ओ एन लगा हुआ है, नाउन है ये। ग्राउंड ब्रेकिंग आप जानते हो आईएनजी जो है वो एडजेक्टिव की तरह होता है। ग्राउंड ब्रेकिंग स्टडी हो सकता है, ऐसी स्टडी जो पहले कभी नहीं हुई थी, पहली बार ऐसा हुआ है। तो यहां पर आपको पता है कि ग्राउंड ब्रेकिंग आंसर आना चाहिए। तो अगर ये ग्राउंड ब्रेकिंग यहां आएगा तो ये यहां जाएगा, तो हमारा कॉम्बिनेशन ए सी का बन रहा है। हम क्या करेंगे, ऑप्शन को देखेंगे, ऑप्शन में एक ही जगह आंसर है तो सी जो है वही हमारा क्या रहने वाला है, राइट आंसर रहने वाला है। 86.57% बच्चे जो है राइट आंसर दे रहे हैं। गुरु, अभिलाषा, S K Z, B T S, Rahul और संचित के आंसर्स एकदम राइट हैं। अगले सवाल पर आते हैं, बहुत ध्यान से, बहुत ही फोकस के साथ पढ़ेंगे। चलिए समय होता है आपका शुरू।
Fascists believe that liberal democracy is totalitarian and regard the complete mobilization of society under a obsolete one party state as necessary to prepare a nation for armed response and conflict effectively to economic difficulties. अब देखो यहां पर हमें थोड़ा सा क्या करने की जरूरत है, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि ये थोड़ा सा हमें टफ लग रहा है पढ़ने में। लेकिन अगर हम इस बात को समझें, देखो फॉर लिखा हुआ है, हाँ या ना, फॉर क्या होता है, प्रपोजिशन होता है। क्या होता है, प्रपोजिशन। आर्म्ड लिखा हुआ है, इसमें तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, यानी यहां पर हमें नाउन की जरूरत है। प्रपोजिशन के बाद क्या आता है, नाउन आता है। अब आप जानते हैं रिस्पॉन्ड जो है वो क्या होता है, वर्ब होता है। कैसे पता चला वर्ब होता है, रिस्पॉन्डिंग शब्द सुना होगा आपने। अगर यहां रिस्पॉन्स लिखा होता तो, तो चलो मैं मान भी लेता, नाउन है रिस्पॉन्स, लेकिन लिखा क्या है, रिस्पॉन्ड लिखा है, तो ये जगह तो पक्का गड़बड़ है। अब देखो आर्म्ड, आर्म्ड मतलब हथियारों से भरा हुआ। अब हथियारों से भरा हुआ क्या होता है, ऑब्वियस सी बात है, हथियारों से भरा हुआ होता है कॉन्फ्लिक्ट। तो हमें पता है कि कॉन्फ्लिक्ट यहां जाएगा और रिस्पॉन्ड यहां आएगा। तो हमें पता है कि हमारे पास एक कॉम्बिनेशन है डीई का। अब हम ऑप्शन में जाएंगे, हम नहीं पढ़ रहे कुछ भी, हम ऑप्शन में जाएंगे, हम देखेंगे डीई का कॉम्बिनेशन एक पहले ऑप्शन में दिया हुआ है। अब हमें कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, हमें पता है सही होगा क्योंकि there is no other option. तो ए को हम क्लिक करेंगे बिना एसी को पढ़े और आगे देखकर आगे बढ़ जाएंगे, आंसर हम देखकर 55.81% जो है वो राइट आंसर दे रहे हैं। ठीक है, अमीषा, भानु, अलेख्या, राहुल और चंद्र प्रकाश। मैं बहुत ही जल्दी I think कल एक वीडियो बनाऊंगा कि आप जब पेपर देने जाएं तो कैसे, वो कौन से तरीके हैं जिनसे आप पेपर को कम से कम 4-5 मिनट पहले खत्म कर सकते हैं, और वो भी एक्यूरेसी के साथ। और उनमें मैं ये सारी चीजें बताऊंगा अलग-अलग पैटर्न पर कि कौन से पैटर्न के क्वेश्चन पर आप क्या करें जिससे कि आपका समय बचे। ठीक है, आपको क्या करना है, मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि जब भी वर्ड्स मार्क होने वाले सेंटेंस आए, कभी भी पूरे सेंटेंस को पढ़ने पे उतना जोर मत दो, ये देखो कि उसके आसपास की भावनाएं क्या कह रही हैं। अगर आसपास की भावनाओं को पकड़ लोगे तो आंसर बिना पैसेज का मीनिंग जाने भी जो है आप दे दोगे। I hope clear रहा होगा। अगले सेंटेंस पे आते हैं और देखते हैं कि जो है क्या पॉसिबल आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्सटींथ क्वेश्चन ये रहा, पांचवा सवाल है ये आज का हमारा वर्ड स्वैप का। ऐसे आंसर आएगा, पता है, ऐसे within a flip of a second, अगर हमारे लॉजिक एकदम सही है तो बिना मीनिंग जाने आएगा।
बिना मीनिंग जाने आप बेहतरीन आंसर देंगे, बेहतरीन। चलिए अब अगर आप समझ रहे हैं, आपने ये सारा पढ़ लिया होगा, लेकिन मैं आपसे कुछ बातें कहता हूं, जरा देखो। आपको यहां पर दा दिखाई दे रहा है, हाँ या ना, और दा के बाद आपको आईएनजी दिखाई दे रहा है, और हमें पता है दा के बाद तो नाउन फॉर्म आता है, तो यहां मिटिगेटिंग का कोई लॉजिक नहीं है। अगर हम देखेंगे तो यहां पर हमें देखेगा, यहां पर हमें क्या दिख रहा है, वर्ड दिख रहा है। अगर हम नाउन ढूंढें, इसके बाद हमें नाउन चाहिए होगा ना, तो अगर नाउन चाहिए तो यहां पर नाउन हमें क्या दिख रहा है, डिपेंडेंस दिख रहा है। ई एन सी से जो वर्ड एंड होते हैं वो क्या होते हैं, नाउन फॉर्म्स होते हैं। क्या होते हैं, नाउन फॉर्म्स होते हैं। अब देखो अगर हम इसको पढ़ें, इसको चेंज कर दें तो निकलेगा the aim is likely to beam data to a user's device potentially mitigating the dependence on wireless carriers on for linking devices together without a traditional network. इसके अलावा कोई भी पॉसिबिलिटी बनती नहीं है। आप रीडिंग छोड़ दो, रीडिंग साइड में रख दो जरा दो मिनट में, आप सिर्फ ग्रामर की बात कर लो। क्या ग्रामर में भी दा के बाद आईएनजी की पॉसिबिलिटी है? नहीं। क्या ग्रामर में आप देखिए यहां पर पोटेंशियली एडवर्ब लिखा हुआ है, एलवाई क्या होता है, एडवर्ब होता है। क्या एडवर्ब के बाद आपने कभी नाउन लगा देखा है? नहीं। ना एडवर्ब के बाद नाउन आता, ना दा के बाद आईएनजी आता। क्या हमें सोचना है? नहीं सोचना, ऑब्वियस सी बात है। एरर जो है वो हमारा सीडी में है। हम लोग कहते हैं ना कि ग्रामर के चार आते हैं, रीडिंग के पांच आते हैं, फलना के ढिमका आते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। आपका पूरा पेपर लैंग्वेज का होता है, उस लैंग्वेज में आपकी रीडिंग स्किल भी काम आएगी, आपकी ग्रामर स्किल भी काम आएगी, आपकी वोकैबुलरी भी काम आएगी। अगर आपको मिटिगेटिंग का मतलब पता है तो आपको और फायदा होगा आंसर करने में, और बेटर तरीके से आप आंसर कर पाओगे। तो ये सारा सब कुछ मिलजुल कर आता है। यहां पर जो एरर है वो सीडी पार्ट में है, ए पार्ट को आंसर आपने करना था। देखते हैं 68.63% बच्चे राइट आंसर दे रहे हैं। रोजमेरी, राहुल, आ, संचित, S K Z, B T S, Krishna Yadav के आंसर्स एकदम परफेक्ट हैं। चलिए let us move to the next question. सवाल चेंज हो रहा है, जरा पढ़ना, हेडिंग पढ़ लेना फिर आंसर देना। यार एक बार लाइक कर दो, मेरी बोलते बोलते मैं हाफ गया, तो अभी तक देख रहा हूं 205 लाइक है, 456 बच्चे ऑनलाइन आ रखे, कहां का इंसाफ है ये।
चलो, She went out with her friends every night instead of studying and threw further her chance to play at university. Phrasal verb का सवाल है और बहुत आसान सवाल है। कहा जा रहा है जहां उसने पढ़ना चाहिए था वहीं वो दोस्तों के साथ पार्टी करने जाती थी हर रात, और उसने जो है अपना चांस जो है वो खो दिया यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने का, खो दिया। If you lose something, if you lose something we use the phrasal verb throw away. तो थ्रू अवे जो है इसका राइट आंसर है। मेरे ख्याल से काफी आसान सवाल था ये। देखते हैं 60.56% जो है थ्रू आउट का मतलब फेंकना होता है, ठीक है। तो यहां पर Amisha, S K Z B T S, Ajay, Abhishek और अभिलाषा एकदम राइट आंसर दे रहे हैं। Let us move to the next question. This is the next question for you. चलिए पढ़िए। देखो ये दिखने में थोड़ा सिंपल सा प्यारा सा मासूम सा सवाल लग रहा है, लेकिन ये थोड़ा सा टेक्निकल सवाल है, ये इतनी आसानी से सॉल्व होने वाला सवाल नहीं है। पहली बात तो देखो आप समझो, यहाँ पर टू जो है वो आपका प्रपोजिशन है, तो यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए, बेस फॉर्म चाहिए, तो हंग अप तो हम हटा ही देते हैं यहाँ से, ठीक है। अब देखो जो प्रपोजिशंस होते हैं वो बहुत कुछ कहते हैं। हैंग अराउंड का मतलब होता है इधर उधर आवारागर्दी करना, ठीक है। I am hanging around with my friends, मैं अपने दोस्तों के साथ इधर उधर घूम रहा हूं, ठीक है। फ्रेजल वर्ब्स का मतलब क्या होता है? फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है कि जब किसी वर्ब के साथ मिलकर कोई प्रपोजिशन आता है तो दोनों मिलकर एक नया ही मीनिंग देने लगते हैं। अगर आप असली में हैंग अराउंड का मीनिंग देखोगे, जो लिटरल मीनिंग है, तो इसका मतलब क्या निकलेगा कि मेरी ग्रैंडफादर जो है मुझसे मिलने आ रही हैं, तो इसीलिए आसपास लटकते मत रहना। तो लटकते मत रहना ऐसा मतलब नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर मतलब क्या है, हैंग अराउंड का मतलब होता है आवारागर्दी करना। अब आवारागर्दी करना भी यहाँ फिट नहीं होता, ठीक है। अब देखो हैंग आउट, हैंग आउट का मतलब भी होता है किसी के साथ बाहर जाना, घूमना, तो ये भी फिट नहीं होता। यहां पर हैंग अप, हैंग अप का मतलब होता है डिस्कनेक्ट करना। सपोज करो मैं, तुमने मुझे फोन किया, मैंने काट दिया, तो क्या बोलेंगे, I hung up the phone, ठीक है, I hung up the phone. यहां पर जो राइट आंसर है वो ए ऑप्शन है, hang on your clothes when you tidy your room, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं 28.83% बच्चों ने सिर्फ राइट आंसर दिया है, ठीक है। सौरभ, अमीषा, विष्णु, दिनेश और बालमुकुंद के आंसर्स एकदम राइट हैं, ठीक है। एक बार फ्रेजल वर्ब्स ये चेक कर लेना। आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पर। आ, आंसर करिए। बढ़िया फ्रेजल वर्ब है।
चलिए देखो, जब हम कहते हैं maybe you will stop grasping at straws and admit you have lost, कभी कभी क्या होता है कि हम ना हार रहे होते हैं, हमें पता है, ठीक है, बचपन में मैच खेलते थे तो हमें लगता था कि क्रिकेट में हार रहे होते थे, हमें लगता है बस हार ही जाएंगे, तो हम क्या करते थे, अगर पता है कि बैट हम ही लेके आए हैं तो बैट लेके चले जाते थे कि मैंने नहीं खेलना, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ग्रेस्पिंग एट स्ट्रॉज हो गया कि कोई ऐसी तिकड़मबाजी लगा देना जिससे कि हम बच जाएं, जिससे कोई ऐसा एकदम पता नहीं एकदम अचानक सा कोई चांस पैदा कर लेना जिससे क्या हो जाए, काम बन जाए, उसको हम बोलते हैं ग्रेस्पिंग एट स्ट्रॉज, ठीक है। यहां पर इसका जो पहला ऑप्शन है, stop finding the last possible chance to win, stop finding the last possible chance to win, मतलब आखिरी चांस को भी ढूंढते रहना हारते हारते, यही इसका राइट आंसर होता है, ठीक है। एग्जाम्पल से मुझे लगता है बहुत सारे बच्चे रिलेट कर पाएंगे। चलिए अगला सवाल आप लोगों के लिए ये रहा, देखता हूं आंसर इसका कितने लोगों ने दिया है। ए 38.46% बच्चे राइट आंसर दे रहे हैं। स्टॉप कंप्लेनिंग नहीं होता, कंप्लेन कर देने रोक देना ये नहीं होता। S K Z B T S, Ajay, Jassu, Arun और एग्रीकल्चर मूवमेंट, ठीक है। Finding the last possible chance to win is the right answer, याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, इंपॉर्टेंट है ये। अगला सवाल आप लोगों के लिए ये रहा, पढ़िए जरा, ये तो कर लोगे, ये तो बहुत कॉमन ईडियम है, बहुत कॉमन। हाँ, दूर वाला सिक्स, किसी घर में बॉल चली गई तो आउट। अब देखो यहां पर मुझे लगता है आंसर तो ज्यादातर बच्चों ने सही दिया होगा, लेकिन समझो अब जैसे मान लो ये एग्जाम में तुम्हारे सवाल आ गया और तुम एकदम डिलीजेंट बच्चे हो, इंटेलिजेंट बच्चे हो, लेकिन तुम गलती कर रहे हो। गलती क्या कर रहे हो, पहले तुम इसको पढ़ रहे हो, फिर तुम इसको पढ़ रहे हो पूरे को। अरे मेरे भाई, तुम्हें डायरेक्ट ऑप्शन देख के क्या पता नहीं चल रहा है ये ईडीएम है, और ईडीएम है तो आंसर ही पूछा होगा, कोई नई बात तो नहीं है, ये तो नहीं पूछा होगा कि बताओ मेरे पिताजी ने आखिरी बार ये ईडीएम कब यूज किया था। ऑब्वियस सी बात है नीचे इसके आंसर्स ही दिए होंगे। तो जो आप समय इसको पढ़ने में बर्बाद कर रहे हैं वो बर्बाद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां पर और कोई पॉसिबिलिटी तो हो ही नहीं सकती। ईडीएम दे रहा तो मीनिंग ही पूछ रहा होगा, मीनिंग को तलाशो एक बार सीधा सीधा, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो दस पंद्रह बीस सेकंड इसको पूरा पढ़ने में। देखो यहां पर आंसर आ गया। अब यहां पर देखो every, every cloud has a single silver lining, every cloud has a silver lining का मतलब क्या होता है कि शंकाओं के बादल हो, मुश्किल परिस्थितियां हो, लेकिन उसमें भी कहीं ना कहीं होप होती है, मतलब बुरी चीजों में भी कहीं ना कहीं आगे आशा की किरण होती है, ये कहा जा रहा है। Bad day Eventually leading to good things. जब बुरी चीजें भी आगे चलकर एक अच्छी, आ, रास्ता दिखाएं उसको हम कहते हैं। ए जो है इसका क्या है, राइट आंसर है। देखते हैं 83.08% बच्चों ने राइट आंसर दिया है। सुमित, अभिलाषा, अजय, दक्षिता और शैलेंद्र जो है वो एकदम राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, पूरा पढ़ लेना पहले, टाइम मैंने थोड़ा कम दिया, चलो पढ़ो एक बार इसको। देखो क्लोज टेस्ट जो है ना, ऐसे खेल बहुत खेलता है। मैं अगर पहले ब्लैंक का आंसर ढूंढूं ना तो मुझे क्वेश्चन भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं बिना क्वेश्चन पढ़े आंसर दे सकता हूं कि पहले वाले का यही आंसर होगा। कैसे देखो, प्रोलिफरेट का मतलब इंक्रीज, ऑगर का मतलब इंक्रीज, मशरूम का मतलब इंक्रीज, एग्जस्परेट का मतलब वर्स हो जाना, इंक्रीज हो जाना, कोई चीज और खराब हो जाना। अबेट, ठीक है, क्या है, जो नंबर्स हैं वो कम हो रहे हैं, क्योंकि हमें पता है यही एक ऐसा आंसर है जिसका मतलब डिक्रीज है, ये चारों तो आंसर हो नहीं सकते, तो यहां पर अबेटिंग आएगा। अब तुम्हें अपना पहला आंसर मिल गया तो तुम्हें यह पता चल गया कि बात जो है वो किस बारे में हो रही है, हाँ है ना। तो यहां पर हमारा, हमें पता है कि आंसर क्या होने वाला है, ए जो ऑप्शन है वही आंसर हो सकता है, क्योंकि बाकी तो सारे एक जैसे शब्द हैं। 83.87% बच्चे दे रहे हैं, गुरु, जस्सू, कृष्णा, शिवानी और विष्णु। अब देखो अगले सवाल पे हम जाएंगे, मैं ऑप्शन दे रहा हूं, फटाफट से आंसर करना, 30 सेकंड का ही टाइम दूंगा। पढ़ो जरा, आंसर करो इसको एक बार। आसान है, बहुत आसान है, इतना आसान हो ही नहीं सकता। कहा जा रहा है कि इनके जो नंबर्स हैं वो कम हो रहे हैं और इसलिए इनकी जो पॉपुलेशन है उसको मॉनिटर करना क्या है, जरूरी है। जरूरी मतलब इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट मतलब क्रूशियल। बी जो है इसका राइट आंसर है। बी देखते हैं कितने बच्चों ने दिया है, 91.45। देख लो एक बार, राहुल, अमीषा, दक्षिता, संचित और गुरु। अगला देखो जरा एक बार, आंसर करो इस सवाल को, देखो जरा एक बार। तीसरा सवाल, आंसर तब करना जब मैं टाइमर चला दूं। चलो देखो अब यहां पर अगर आप पढ़ोगे तो आगे कहा जा रहा है dash methods of counting hippos. Hippos को काउंट करने के डैश मेथड क्या है? अनरिलायबल एरियल सर्वेज है, hazardous land and water surveys हैं। तो कोई चीज अगर जो पुरानी हो चुकी है, जो अब लागू नहीं है, जैसे मैं कहूं लैंडलाइन फोन्स, लैंडलाइन फोन्स क्या हो गए? ट्रेडिशनल हो गए, अभी आजकल जो है प्रेजेंट में एडवांस नहीं है, ट्रेडिशनल है। तो इसका आंसर ट्रेडिशनल होने वाला है। ए मार्क करेंगे, देखते हैं 43.36% राइट आंसर दे रहे हैं गुरु संचित जस्सू एग्रीकल्चर मूवमेंट कृष्णा यादव। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जरा देखो एक बार सॉल्व करके इसको। हमें पता है ऑब्वियसली बात है पुराने मेथड से क्या होगा, सर्वेयर्स के लिए अनसेफ है, तो यहां पर जो आंसर आने वाला है वो आंसर कौन सा हो सकता है? अनसेफ के अलावा कोई आंसर हो ही नहीं सकता। बी जो है इसका राइट आंसर है, बी जो है इसका राइट आंसर है। बी को देखते हैं एक बार, मार्क करते हैं 79.83 गुरु अमीषा संचित सूरज रिधि। चलो अगला लास्ट क्वेश्चन देखो आज का, आज का लास्ट क्वेश्चन है ये। चलो बताओ जरा यहां पर क्या आएगा। आसान है, बहुत आसान है। हिप्पो ऐसे एरियाज में ही रहता होगा जहां यहां जाना मुश्किल है, मुश्किल है तो क्या है, इनएक्सेसिबल जो है इसका मेरे ख्याल से जो है इसके अलावा कोई और राइट आंसर हो नहीं सकता। क्या होगा, कैसे एरियाज में रहता है, जो एरियाज एक्सेस में नहीं है, तो यहां पर इनएक्सेसिबल जो है वो इसका राइट आंसर है। डी ऑप्शन में जाते हैं, देखते हैं जरा। चलिए 62.5%, ठीक है, ये सारे बच्चों ने राइट आंसर दिया है। जरा मुझे टाइप करके बताओ कितने मार्क्स जो है आपके बन रहे हैं। लीडरशिप बोर्ड पर अमीषा बहुत अच्छा कर रही है बेटा, S K Z B T S super बेटा, एग्रीकल्चर मूवमेंट बहुत अच्छे, जस्सू गुरु हमेशा ही अच्छा करता है, अरुण राहुल भी बहुत अच्छा है, आरती प्रियू ये सब अच्छे जो लगातार कंसिस्टेंटली पढ़ रहे हैं, संचित बहुत अच्छा कर रहा है, निशा मुनज्जा, मुनज्जा का कभी नाम नहीं सुनाई देता लेकिन अच्छा 12वें नंबर पर है, दक्षिता निकिता कृष्णा विष्णु अलेख्या आयुषी अलका एग्रीको सुशांत आस्था शुभी संगीता रिधि Abhishek learn to agree Shweta Priyanka Shailendra, ये सब टॉप 30 में जो है वो ठीक ही कर रहे हैं, अच्छा ही कर रहे हैं, ठीक है। आइडियल जो है आज 25 सवाल थे हमारे पास, 25 में से मुझे लगता है अगर मैं लमसम देखूं तो आप ये मानकर चलिए आपके लगभग एटलीस्ट 15 प्लस तो सही होने चाहिए थे, ठीक है, उस हिसाब का था जहां पर 15 प्लस, और अगर आपने 18 प्लस सही करे हैं तो आप बहुत ही बढ़िया डायरेक्शन में जो है वो जा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया में, लेकिन 15 प्लस भी है तो भी ठीक है। चलिए, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर देना। ये जो पीडीएफ है आपको English with Anubhav sir Telegram channel पर मिल जाएगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एनोटेटेड फॉर्म में मैं आपको दूंगा।
मिलता। आज मैं एक डेढ़ बजे सेशन लगाने जा रहा हूं, अगर आप SBI Clerk का फॉर्म भर रहे हैं तो कुछ गलतियां उसमें जो हो जो है हो सकती हैं, वो गलती ना हो उसके लिए तो आप अटेंड कर सकते हैं। और सुबह आठ बजे एडिटोरियल में मुझे सारे के सारे जो है वो मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि एडिटोरियल मुझे लगता है हमारे banking wallah प्लेटफॉर्म से बेहतर दुनिया में हो नहीं सकता। एमसीक्यूज बनाने की क्षमता मेरे ख्याल से बहुत कम लोगों में होती है, और वो भी एग्जाम सेंट्रिक बनाने के लिए दो दो रातें लगा सकते हैं, बट बनेंगे नहीं, ठीक है। चलिए मिलते हैं, thank you very much, take care of yourself, all of you.